दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग 100 मार्क्स के हिंदी को कवर करने वाले हैं और इस वीडियो में यानी तीन चैप्टर का एक ही वीडियो जो है आज मैंने बनाया है। जो दोस्तों जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो बने हैं उस चैप्टर में यानी गद्यखंड वाला, तो ये सारे जो है मैं लेकर आया हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और चैनल अगर हेल्पफुल लगे तो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि जो इसी तरह के वीडियो आपको सबसे पहले मिलता रहे। लाइव क्विज़ के साथ टेस्ट देना चाह रहे हैं तो टेलीग्राम का जो है, टेलीग्राम में आप जुड़ जाइएगा। और अगर आप लाइव टेस्ट एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। जैसा कि आपके जो है किताब में है क्या, पहला चैप्टर बातचीत, वो किसने लिखा है? बाल कृष्ण भट्ट ने लिखा है, जो अभ्यास एक है, ठीक है। और यहाँ पर देख लेते हैं कि लेखक क्या है, बाल कृष्ण भट्ट लेखक हैं और इनका जन्म कहाँ हुआ था और कब हुआ था? 23 जून 1944 को हुआ, 1844 को हुआ था। और यहाँ पर जो है दोस्तों, सॉरी यहाँ पर 14 होना चाहिए था, ठीक है। तो 20 जुलाई 1914 को जो है इनका जन्म हुआ था, ठीक है, सॉरी मृत्यु हुआ था। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो एक नंबर क्वेश्चन आ चुकी है, क्या कह रहा है, बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर, यानी आधुनिक काल के रचनाकार थे। अब बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन स्क्रीन पर है दूसरा, तो क्या कह रहा है दोस्तों दूसरा नंबर के बाल कृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है, ये भी 2018 में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी ललित निबंध है, ठीक है, राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं यहाँ पर तीसरा नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर क्या कह रहा है कि बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताएं। तो इसका राइट आंसर हम लोग देख ही चुके हैं ऊपर में, तो right answer A number Balkrishna Bhatt right answer हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और चैनल लगता है कि हेल्पफुल चैनल है, इससे हमारी मदद हो सकती है, यानी जो है तैयारी हो सकता है, तो आप सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। अब यहाँ पर चार नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर यानी बी नंबर हो जाएगा, तेईस जून 1844, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुकी है, क्या कह रहा है, बालकृष्ण भट्ट का निधन कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी सी नंबर 20 जुलाई 1914 को हुआ था। अब बढ़ते हैं यहाँ पर छः नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कहाँ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। सात नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुकी है, क्या कह रहा है दोस्तों, कह रहा है कि बालकृष्ण भट्ट ने मोटा मोटी कुल कितने निबंध लिखे थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी सात नंबर का राइट आंसर ए नंबर, यानी एक हज़ार लगभग लिखे थे निबंध। अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न, तो दोस्तों यहाँ पर आ चुके आठ नंबर, क्या कह रहा है, बालकृष्ण के प्रहसन का नाम बताएं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आठ नंबर का बी नंबर हो जाएगा दोस्तों, यानी ये तीनों राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन तो स्क्रीन पर आ चुकी है और जवाब भी हम नीचे में दिखा दे रहे हैं आप लोग अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर आ चुके हैं, कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट ने नहीं लिखा था? तो नौ नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा, यानी बी नंबर राइट आंसर, यानी Ajatashatru right answer B number हो जाएगा। अब बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दस। दस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, कह रहा है कि खाली जगहों को भरें, अनेक प्रकार की शक्तियाँ जो वरदान की भांति ईश्वर ने मनुष्य को दी है उनमें से भी डैश एक है। तो क्या है दोस्तों, तो राइट आंसर जो हो जाएगा दस नंबर का सी नंबर, यानी वाह शक्ति राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन। तो इस चैप्टर में जो है ग्यारह ही क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है वही मैं लेकर आया हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि एडिसन का मत क्या है, तो एडिसन का मत क्या है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ग्यारह नंबर का बी नंबर, यानी असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में हो सकती है। ठीक है, तो अब दोस्तों यहाँ पर आ चुके हैं दूसरा चैप्टर, जैसे यहाँ पर देख पा रहे होंगे। उसने कहा था यह चैप्टर आपका है और लिखा किसने है, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने लिखा है। जैसे यहाँ पर देख पा रहे होंगे चैप्टर टू यानी अभ्यास दो, तो इसका यहाँ पर फोटो दिया हुआ है और लेखक कौन है यहाँ पर, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। ठीक है, अब बढ़ते हैं इसका जन्म कब हुआ था, तो जन्म जो हुआ था दोस्तों सात जुलाई अठारह सौ तिरासी में राजस्थान जयपुर में हुआ था। और इसका मृत्यु कब हुआ था, तो बारह सितंबर उन्नीस सौ बाईस को हुआ था। ठीक है, अब बढ़ते हैं यहाँ पर सवाल को देखने के लिए एक नंबर क्वेश्चन को। तो आ चुके हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एक को, क्या कह रहा है कि उसने कहा था किस वर्ष की रचना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, अगर आप लोग जानते हैं तो आप लोग भी जो मेरे साथ दे सकते हैं। तो राइट आंसर यानी ए नंबर हो जाएगा उन्नीस सौ पंद्रह की रचना है। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके हैं दोस्तों, क्या कह रहा है, चंद्र शर्मा गुलेरी का जन्म कब हुआ था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी दो नंबर का राइट आंसर ए नंबर यानी सात जुलाई अठारह सौ तिरासी में हुआ था। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुकी है क्वेश्चन नंबर तीन, क्या कह रहा है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी का निधन कब हुआ था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी तीन नंबर का बी नंबर राइट आंसर यानी बारह सितंबर उन्नीस सौ बाईस को हुआ था। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, यानी क्वेश्चन नंबर चार की ओर। तो आ चुकी है, क्या कह रहा है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म कहाँ हुआ था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चार नंबर का जो राइट आंसर होगा दोस्तों, तो यानी सी नंबर हो जाएगा, यानी क्या कह रहा है, राजस्थान जयपुर में, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुकी है पाँच नंबर क्वेश्चन, क्या कह रहा है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी का मूल निवास स्थल कहाँ है था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पाँच नंबर का डी नंबर, यानी गुलेर कांगड़ा हिमाचल प्रदेश, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला नंबर यानी छः नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, गुलेरी जी की प्रमुख कहानियों के नाम बताएं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी छः नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर डी नंबर, यानी उपर्युक्त सभी, ठीक है, ये सारा जो है राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो सात नंबर क्वेश्चन की ओर। तो स्क्रीन पर आ चुके हैं सात नंबर क्वेश्चन, क्या कह रहा है दोस्तों, कह रहा है कि गुलेरी जी के प्रमुख निबंधों के नाम बताएं। तो इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये सारा जो है गुलेरी जी ने लिखा हुआ है, तो राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। तो यहाँ पर आ चुकी है, क्या कह रहा, कह रहा है, उसने कहा था कहानी की क्या विशेषता, उसने कहा था कहानी की क्या विशेषता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आठ नंबर का डी नंबर, यानी उपर्युक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। दिव्य प्रेम कहानी, उसके बाद है युद्ध कहानी, प्रेम पर बलिदान की कहानी, ये सारा जो है आ, कहा था, विशेषता था। अब बढ़ते हैं यहाँ पर अगला प्रश्न की ओर। तो नौ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, किस पाठ में यह उक्ति आई है कि मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति बहुत साफ हो जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, नौ नंबर का जो राइट आंसर होगा ए नंबर हो जाएगा, उसने कहा था, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुकी है क्वेश्चन नंबर दस। तो दस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गुलेरी जी ने किस पत्रिकाओं का संपादन किया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दस नंबर का, तो दोस्तों दस नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी समालोचक काशी नगरी प्रचारिता पत्रिक, राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं यहाँ पर ग्यारह नंबर क्वेश्चन। तो स्क्रीन पर आ चुके हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किन विषयों पर गुलेरी जी ने लेखन लिखा था। तो ग्यारह नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी उपर्युक्त सभी के विषयों पर, ठीक है। अब बढ़ते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन, यानी अगला जो है चैप्टर है तीन नंबर। तो यहाँ पर जो फोटो चिपकाया हुआ है तो इसका यानी नहीं है जयप्रकाश नारायण का, तो यहाँ पर जो मिस्टेक हो गया है, सो इसीलिए यहाँ अब यहाँ पर देख रहे हैं संपूर्ण क्रांति के लेखक कौन है, तो जयप्रकाश नारायण। ये कौन सा चैप्टर है, तीन चैप्टर, ठीक है। और यहाँ पर लेखक कौन है, ये जयप्रकाश नारायण। और यहाँ पर कितना जन्म हुआ है यानी जयप्रकाश नारायण के, तो ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो में, तो कहाँ पर हुआ था, यूपी में हुआ था, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर एक की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आ चुकी है, क्या कह रहा है, जयप्रकाश नारायण के बचपन का नाम क्या था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, एक नंबर का यानी डी नंबर राइट आंसर, यानी बाउल राइट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर दो की ओर। तो स्क्रीन पर आ चुकी है, क्या कह रहा है, जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था? तो जयप्रकाश नारायण का जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? तो राइट आंसर जो हो जाएगा दो नंबर का, यानी ए नंबर हो जाएगा, यानी ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो ईस्वी। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न यानी तीन नंबर क्वेश्चन। तो स्क्रीन पर आ चुके हैं, तीन नंबर क्या कह रहा है, जयप्रकाश नारायण का निधन कब हुआ था? तो राइट आंसर की बात करें तो क्या आ जाएगा दोस्तों, यानी तीन नंबर का जो राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी आठ अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी। ठीक है, अब बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार की ओर। तो चार नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जयप्रकाश नारायण का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाए, चार नंबर का सी नंबर हो जाएगा दोस्तों, यानी सिताब दियारा राइट आंसर ये जो है आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, यानी उत्तर प्रदेश में ये भी है। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, कह रहा है कि जयप्रकाश नारायण के लोग को लोग क्या कहने लगे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी पाँच नंबर का ए नंबर यानी लोकनायक कहने लगे थे। अब बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार की ओर, सॉरी छः की ओर। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, बिहार के छात्र आंदोलन में जेपी ने कब नेतृत्व किया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी छः नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ चौहत्तर में किया था। अब बढ़ते हैं यहाँ पर सात नंबर क्वेश्चन की ओर। तो सात नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रिक्वेस्टसन ऑफ इंडियन पॉलिटी पुस्तक किसने लिखी? तो सात नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर जयप्रकाश नारायण। अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न क्या कर रहा है, आठ नंबर जयप्रकाश नारायण को कौन सा पुस्तक यानी पुरस्कार मिला था? तो आठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी डी नंबर, यानी मैग्सेसे सम्मान एवं भारत रत्न पुरस्कार मिले थे। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है दोस्तों, क्या कह रहा है कि संपूर्ण क्रांति वाला पाठ भाषण के रूप में गांधी मैदान में जेपी ने कब दिया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नौ नंबर का। तो नौ नंबर का जो राइट आंसर होगा ए नंबर हो जाएगा, यानी पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को दिया था। अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। तो दोस्तों यहाँ पर आ चुकी है दस नंबर क्वेश्चन, क्या कह रहा है, किस पाठ में आया है, अगर कोई डेमोक्रेसी का दुश्मन है तो वे लोग दुश्मन है जो जनता के शांति में कार्यक्रमों में बाधा डालते हैं, उनकी गिरफ्तारियां करते हैं, उन पर लाठी चलाते हैं, गोलियां चलाते हैं। तो ये क्या कह रहा है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों दस नंबर का बी नंबर यानी संपूर्ण क्रांति राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज यानी तीन चैप्टर में हम लोग लगभग बत्तीस या इकतीस क्वेश्चन को कवर किए हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना और चैनल में पहली बार जो है इस वीडियो को देखें तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इंग्लिश, हिंदी, उर्दू के इसी तरह के यानी चैप्टर वाइज वीडियो आने वाली है और बीच-बीच में मॉडल पेपर भी आएगा जो इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज का वीडियो इतना ही तक, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो पर।